Hey my foodies, welcome back to my channel. Today I am going to share with you this fish fry recipe. This called bagda fish fry recipe. तो चलिए हम देखते हैं इसे किस तरह से बनाना है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए, अच्छी लगे, हेल्पफुल हो, आपको सीख रहे हो तो प्लीज़ शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स फैमिली के साथ, सोशल मीडिया पर, WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram, Facebook पर, टेलीग्राम पर। तो चलिए हम देखते हैं इसे कैसे बनाना है। तो मैंने हाफ़ के जी बांगड़ा फ़िश लिए है, मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से वॉश किया है। आप भी इसे बिल्कुल अच्छे से वॉश कीजिए। देन हम इस पर बहुत ही कम मसाले यूज़ करके इसे बहुत ही अच्छे तरीके से Crispy fish fry बनाएंगे। तो मैंने लिया है fish fry मसाला, हमारा जो मटन मसाला होता है वो मसाला लिया है मैंने इसमें थोड़ा सा, और मैंने इसमें लिया है टर्मरिक पाउडर। हम इसमें अब ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक पेस्ट एक चम्मच, और मैं इसमें कुछ पुदीने की लीव्स ऐड करूँगी जिसे मैंने बारीक कटा हुआ बारीक कट किया है, और कोरिएंडर लीव्स। और हम इसमें थोड़ा सा लगभग एक बड़ा चम्मच ऐड करेंगे इसमें बेसन का आटा यानी ग्राम फ्लावर, और इसमें हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। हम इसमें अभी हमारा हाफ लेमन स्क्वीज़ करेंगे। आप ज़्यादा लेमन मत ऐड कीजिए वरना बहुत खट्टा हो जाता है। तो हाफ लेमन इज़ सफिशियंट। तो अब हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करना है, बिल्कुल थोड़ा सा, ज़्यादा पानी की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिर हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे, बिल्कुल अच्छे से मिक्स कीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही हो, अच्छी है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, लाइक कीजिए, मुझे कमेंट कीजिए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अब हम इसमें थोड़ा पोहा ऐड करेंगे। जो नॉर्मली पतला पोहा होता है ना चूड़ा बनाने का, वो पोहा मैंने ऐड किया है इसमें लगभग एक बड़ा चम्मच। और बिल्कुल आराम आराम से आपकी फ़िश में से ऐड कीजिए। इसमें थोड़े से कांटे होते हैं तो ये चुभ सकते हो, बिल्कुल ऊपर से आराम से कीजिए, क्योंकि मुझे करते वक्त ऐसी दो बार फ़िश, फ़िश में कांटे चुभ गए थे। इसके लिए बिल्कुल आप आराम से कीजिए, अच्छे से कीजिए, पूरा अच्छे से आपको कोट करना है फ़िश को। इस तरह से हम हमारे सभी फ़िश को अच्छे से कोट करेंगे, ऊपर से और अंदर से फ़िश को कोट कीजिए। और हम इसे मैरिनेशन के लिए ट्वेंटी मिनट्स तक रख, रहने देंगे। आप चाहो तो इसे विदाउट मैरिनेशन भी इसे फ्राई कर सकते हो। ये वैसे भी बहुत क्रिस्पी और बहुत ज़्यादा डिलीशियस यमी लगती हैं। वैसे भी जो फ़िश खाते हैं उन्हें अगर नॉर्मली मसालों में भी फ्राई करके तो, तो उन्हें पसंद ही आएंगी, पर जो नहीं खाते उन्हें ज़रूर इस तरह से ट्राई कीजिए, उनको बहुत पसंद आएंगी। तो चलिए अब हम हमारा दूसरा मसाला रेडी करते हैं, जिसमें हम जिसमें हम हमारे फ़िश को सिर्फ ऊपर से डिप करेंगे और फ्राई करेंगे। तो मैंने इसमें लिया है फ़िश मसाला और लिया था जो मिर्ची पाउडर होता है लाइटली कलर के लिए कश्मीरी मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा नमक। अब बिल्कुल इसी तरह से हमें कोट करना है हमारे सारे फिशेस को, ताकि उसमें जो मसाले अच्छे से लग जाएं। तो देखिए मैंने सभी मसालों को उसमें अच्छे से कोट किया है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा हरा धनिया ऐड किया है।
तेल मैंने गरम के लिए रखा था, काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है तेल। और अभी हम फ्लेम को लो रखेंगे ताकि हमारी जो बांगड़ा फ़िश है वो जल ना जाए, अंदर से कच्ची ना रह जाए। वैसे भी जो फ़िश होते हैं वो बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, पक भी जाते हैं, उन्हें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो हम वन बाय वन हमारे सभी फिशेस को इसमें अच्छे से कोट करेंगे और बिल्कुल आराम से कीजिए, ये बहुत ज़्यादा नाजुक होती है और बहुत जल्दी टूट भी जाती है, इसके लिए बिल्कुल अच्छे से कीजिए। तो ये दोनों साइड से अच्छे से कुक हो चुकी है। अब इसे हम सारे फ़िश को एक बार आराम आराम से वन बाय वन फ्राई करेंगे और हमारे फ़िश को निकाल लेंगे। ओके, तो देखिए ये दोनों साइड से अच्छे से कुक हो चुकी है। अब हम इसे टर्न करेंगे और दूसरे साइड में भी अच्छे से इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे और फिर हम इसे अभी हमारे सारे फिशेस को निकाल लेंगे और इसे आपको सर्व करना है coriander, mint leaves and lemon के साथ। आप इस चाहो तो ऊपर से लेमन भी ऐड कर सकते हो। मैंने लेमन जूस ऐड किया है, हाफ लेमन। अगर आपको पसंद है तो आप ऐड कर, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हो। तो देखिए हमारी bagda fish fry recipe बन के बिल्कुल रेडी है। मैंने बहुत इजी वे में आपको बताया कि किस तरह से आपको बनाना है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी, हेल्पफुल हो तो please subscribe to my channel, share कीजिए आपके फ्रेंड्स फैमिली के साथ सोशल मीडिया पर। हम मिलते हैं हमारे अगले रेसिपी में, आप बने रहे मेरे साथ। Thanks for watching.